इतिहास में इनको महमूद बेगडा की नाम से जाना जाता है, इनकी दो-तीन खासियते हैं, मैं बता दू महमूद बेगडा की, ये एक महत्वपूर्ण शासे कियें, तू कन्फर्म होगे, हम कहां डिसकस कर रहे हैं भी, गुजरात को ये डिसकस कर रहे हैं, ठीक है, ये दो च इतना भोजन खाते थे, रात को जब सोते थे, तो रसोया रात के लिए अलग से खाना मनागी रखता था, जहां सोते थे, बहां बैड के किनारे से, खाना लगा दिया जाता था, रात को उटते थे, फिर खाना खाते थे, और फिर खाना खालिया, फिर भूग इनकी खतम नही सब्सक्राइब पूर्सटेश रही होगी जानते है मेक्टावॉलस बहुत इंपॉर्टेंट रोल पर करता ताना आप खुश लोगों को देखते हैं कि वह बहुत ज्यादा मोते ही तो कई लोग कि गति कैसी होगी तेज होगी तो व्यक्ति कैसा हो गचा कितना भी खाए भसं ठीक है वो सीकड़ी बना रहेगा ठीक लेकिन अगर metabolic rate कैसी लो है तो वो fat को digest नहीं कर पाता है तो जो हमें यह कहा जाता है कि आप करो वाक करो योगा करो इन सब चीजों से क्या होता है कि metabolic rate हाई हो जाती है बढ़ जाती है जो कुछ आप ऐसा सबजीयां खाओ फ्रूट खाओ इन सब चीजों से भी फरक पड़ता है डाइजेशन अच्छा होता है तो metabolic rate आपकी हाई रहती है अगर आपका metabolic balance life में बना रहा तो पूरी जिंदीकी balance हो जाती है यह ना नहीं तु देखते हैं सर्दियों में कुछ लोग मोटे हो जाते हैं हम भी वैसे ही है ठीक है गर्मी आती है तो फिर क्या होता है नॉर्मल हो जाते है उसका लिए अपको सुपह उठने में इतना टाइम लग जाता है अब उठके नहां धो के तुरन ताना है तो workout का टाइम नहीं होता है और गर्मियों में और गर्मियों में वर्काउट का टाइम बना रहता सुपह में जल्दी उठ जाओ तो आप लोग अपने जीवन में अपनी अ तो फिर आप बंजाओगे मोटू लेकिन महमूद बेगडा मोटू नहीं थे महमूद बेगडा जितना खाते थे इनकी मेटवालिक रेट इतनी हाई थी सब डाइजेस्ट कर लेते थे बहुत ही ज्यादा मसल्समें था यह बहुत लंबा चोड़ा विशालका है भाई बंदा आया राज कर रहे हैं खाने के लिए समझ रहो सुबह उड़ते ही जवरजस्त नाश्ता लगा होता था आने दो फिर दुपहर का जवरजस्त खाना बीच में मिट में खाना फिर दुपह इसके बाद भी महमूद बेगडा की वेक और खासियत थी कि अगर इनके शरीर पर मक्की या मच्छर बैट गया तो भही मर जाता था हां क्यों मर जाता था वो इसलिए मर जाता था कि महमूद बेगडा को बच्पन से ही थोड़ा-थोड़ा बिश्त देकर पाला गया था यह इसलिए तो बिश्त देकर पाला जाता था तो जैसे बिस पुरुष विश्कन्या था तो कोई बिश्कन्या आके इनको डश न ले इसलिए खुद इनों ने अपने अंदर अंदर उतार लिया विस ताकि इनको न ले कोई ड़स था कि इनके शरीर पर अगर मक्की वेट गई अपनी जान से गई अब मैं आपको एक छोटी सी बास सुनाओंगे मेरे पास तो गाओं वाली जाबातें जादा होती है जब हम छोटे थे हमें पडोस में दादा जी थे अब तो नहीं है वो और बहुत बहुत ही अच्छे रिलेशन हम लोगों के मतलब पूरे पारिवार के रिलेशन इतने अच्छे कि हम लोग दादा ही कहते थे उनको दादा माने दादा दादी बुवा सब यह तो आज की दुनिया बड़ा प्राइवेट हो गई तो एक बार क्या हुआ कि उनको वह गई है लड़ी खुजली हो गई और यह बड़ी भयानक चीज होती है अगर यह एक बार हो जाए ना तो यह जहां एक से दूसरे में भी फैल जाती है फाइनली उनको इतनी ज्यादा हो गई कि वो परिशान हो गई दवाईया खाका कि यह वो अब गाउवाला आदमी दिमाग तो ज्यादा लगाते नहीं किसी ने कह दिया कि गेंगों में जो पाउडर डा तो आपकी सारी खतम हो जाएगी जैर जैर को मारता है गाउं का आदमी लोय अलोय को कटता है दादा जी ने आओ देखा नताओ पाउडर लेआओ पाउडर क्या होता है सलफात की पिसी हुई गोलियां होती है ठीक है बहुत भयानक जैर होता हालां कि अब तो शाहिद प्रि चल लहा था और लाइट भी चल लही थी फिर तो वह भागे और कुंडी में जाके कूद गए हैं लमियां तुने मेरे साथ क्या कर दिया ठीक है और कम से कम दो तीन घंटे वह उसमें पानी में रहे पानी पड़ता रहा उपर और समझ लो आग नहीं जा रही थी शरीर की उसके बाद उनके साथ एक क्या घटना हुई कि गर्वियों में अगर मच्चर शरीर पे बैठता था मच्चर मर जाता था मक्की मर जाती थी यह यह दची वाते यह आप लोग मजाक मास समझना तो दादा जी बन गए बिश पुरुष लेकिन आंटी को बिश पुरुष बन गए ठीक है तो खैर बुडापा था ना दादी निल्कल लेथी ठीक है अगर दादाने मताब लडाई जगडा हो जाता ना तो फिर इसलिए जो है मेहमूद बेगडा दो चीज़ों के लिए मशूर थे एक तो असीमित भूग के लिए और दूसरे इनको बिश देकर पाला गया था कि भूग इनके असीमित भिश देकर इनको पाला गया ये सब चीज़ें हैं है ना in spite of अगर हम देखते हैं कि इनका नाम बेगडा क्यों पड़ा है ना गड किसको कहते हैं गड का मतलब तो किला होता है तो बेगडा मेहमूद बेगडा यानि मेहमूद के पास जो हैं गड़ कर दिया अब दो वर्ड होते हैं एक होता बा एक होता है बेग बा सलीका कि जानकारी नहीं हो न तो एक बार किया हमारे चीए बाठी तिक है तो भाशाव में ऐसे ही हो जाता है तो इनको बेगड़ा इसलिए क्या गया कि इन्हों ने दूसरों के गढ़ों को जीत लिया और यह दो है ír एक जो दो है तो किलों को जीतने के कारण कौन से है ये गिरनार और चंपनेर गिरनार और चंपनेर ये दो ऐसे गड़ते कि जो बहुत मजबूत थे लेकिन महमूत बेगडा ने अपनी ताकत के बलपर इनको भी जीत लिया था ठीक है और उसके बाद इन्होंने गिरनार का नाम मुस्तफावाद रखा और चंपनेर का नाम मुहम्मदाबाद रखा तो इसका नाम इन्होंने मुहम्मदाबाद रखतीया था और इसका नाम मुस्तफावाद रखतीया था मेहमूद बेगडा की यह एक और खासियत थी कि यह बड़ा दयालू किस्म के विएक उदार थे दान बहुत दिया करते थे थे पहले राजाओं की प्रतिष्टा का एक बड़ा कारण उनकी द्वारा दान दिया जाना भी होता था तो यह दान बहुत देते थे तो अत्यधिक द दानी कि तो आओ कि यह कारण जरा वक्ष जरा वक्ष यह जर्वक्ष आपको जर से मालूम एक जर किसको कहा जाता है जर जोरू जाइदाद जर कहा जाता है माल को धन को आ रहे हैं समझें तो जर्वक्ष यह जरा वक्ष जरा देने वाला यानि कि अगर आप कहीं जगा आपको जर्वक्ष भी लिखा हुआ मिलेगा ठीके तो धन का दान करने वाला इस कारण इनको जरा वक्ष के नाम से भी जाना जाता था ठीके इनके बहुत ही मीठर सुआ हु दमा मेनी, ठीक है, कहा के थे, मिस्र के, बदर, बदर्दीन, दमा मेनी, ठीक है, तो यह जो बदरुदीन दमा मेनी थे, यह मिस्र के थे, इंका कोटेशन लिख लिए, इनका कोडिशन लिखिये आप कि точ करके मेहमूद बेगड़ा मैहमूद बेगड़ा मैंने ये लिखi दिया है बदृद्देन Official दमामीनी मिश्र की थैं, अन्हें और उन्होंने इनके विश्य में लिखाया, इनके वारे में जो उन्होंने सुना उनकी उदारता के विश्य में, तो उन्होंने लिखाता कि ये विद्वानों में सुल्तान और सुल्तानों में विद्वान सा सकते हैं। विद्वानों में सुल्तान और सुल्टानों में विद्वान कुछ बात समझ में आई कितनी बड़ी अलाईन है न विद्वानों में औरों के लिए भी कहा गया है यह कहा गया है उसके लिए मुहम्मद बिन तुगलक के लिए भी कहा गया है कि वो सौ पंडितों का सिरोवस्त्र तो सौ पंडितों का सिरोवस्त्र अपने सर के नीचे रखा करते थे तो प्रटिकुलर ये इनके लिए होता था जैसे कई बार है तो लोग लिख भी देते हैं simply बट इनके लिए exactly ये use किया गया है कि ये विद्वानों में सुल्तान यानि क पूर्टगालियों से युद्वी किया ठीक है उस टाइम तक पूर्टगीज भारत में आना शुरू हो गए थे पूर्टगीज का वाया 1498 में आए हैं ठीक है तो ये बाद की समय में इन्होंने पूर्टगीज जो है वो यहां पर आना शुरू हो गया है उनके साथ युद् कर क्टर क्यों दिखाई देते हैं ये क्योंकि इन्होंने धार्वे ग्रूप से कर देंक कि उन्होंने हिंडुउंगों पर जजिया कर लगाया था यह बेरी इंपॉर्टेंट पैक्ट इसको लिख दीजिये हिंडुउं पर जजिया इन्होंने हिंदुओं पर जजिया कर लगाया था किस ने लगाया था महमूद बेगड़ा ने ठीक है अच्छा ये विद्वान है विद्वानों का सम्मान भी करते थे तो इनके दरवार में विद्वान रहते थे जिनका नाम था उदय राज उदय राज ने एक गरंथ लिखा है जिसका नाम है राजा विनोध एक्छल में अगर जो राजा विनोध उन्होंने लिखा है वो क्या है वो महमूद बेगड़ा की जीवनी है ठीक है तो इसमें लिख दीजिए आप कि उदय राज ने राजा विनोध नाम से एक ग्रंत का नाम है राजा विनोध उदय राज ने राजा विनोध नाम से उदय राज ने राजा विनोध नाम से महमूद बेगडा की जीबनी लिखी थी ठीक है बस इतने पॉइंट ना इसे याद कर लो 1458 गुजरात का सबसे महत्वण शासे क्यां कौन दिखाई दे रहा है आमें पते खां पते खां ने किसकी कौनसी उपादी धारण की थी अबुल फते महमूद तो जर्नली इनको किस नाम से जाना जाता था महमूद बेगडा क् कि इन्होंने दो गड़या की लोगों को जीता था कौनसे गिरनार और चंपानेर यानि दूसरे लोगों को गड़ों से बेगड कर दिया तो इनका नाम पढ़ गया महमूद बेगडा बेगडा करने वाला यह किस लिए असीमित भूग के लिए जब ऑप्शनल हुआ करता था हिस्ट्री तो यह पूचा जाता था कि गुजरात का कौन सा सासक है जो अपनी असीमित भूग के लिए जाना जाता था तो इट वास मेहमूद बेगडा ठीक है हां इनको जरावक्ष भी कहा जाता था क्यों क्योंकि यह बहुत ज्यादा दानी ते जर का मतलब आगे समझ में जर मतलब खजाना पैसा बदरुद्दीन दमामीनी जो मिसर के एक लेखक है इन्होंने इनके विसमी क्या कहा है कि यह विद्वानों में सुल्तानों सुल्तानों में विद्वान शा सकते ठीक है इनके दरवार में उध्यराज नाम के एक विद्वान लेखक थे जिन्होंने राजा बिनोध नाम से इनकी जीवनी लिखी है, धार्मिक रूप से ये कट्टा रहें, क्योंकि इन्होंने हिंदूओं पर जजिया कर लगाया है, यह इंपोर्टेंट फेक्ट हो जाता है, यहां तक महमूद बेगडा का काम पूरा हो गया बस, अब इनकी मिर्तियू के पश् के महमूद बेगडा की मिर्तियू के पश्चात इनके पुत्र, जलील खां, मुझफर शाह दितिये के नाम से सासक बने, अब तुम लोग मुस्कुरा रहे हो कहते हैं ना कि कि बड़ा जलील आदमी है, यह ना, लेकिन इसका मतलब अलग हो जाता है वहां, इन्होंने महमूद बेगडा का टाइम पीरेड है, 1458 से 1511, ठीक है, 1458 तू 1511, अच्छा मैं लिखा नहीं है नहीं है, आप 1511, इन्होंने 1458 से 1511 तक सासन किया है, 1458 से, और पूर्टगाली का वाए है 1498, पूर्टगाली के साथ में एक दुश्मनी बन गई, क्यों बनी गुजरात कहां पर है, आरफ सागर के तट पर, पूर्टगीज कहां पर आ रहे थे, आरफ सागर के तट पर, तो व्यापार को लेके पूरा जगडा वहां पर मौजूद है, चली आगे देखते हैं, जगडे क कि अपरे नाम निकलेगा, तो हमें ये समझ में आ गया है कि इस वंस का महतवपूर्ण शासक महमूद ब्यगडा, महमूद ब्यगडा की मिर्तियों के बश्चात, उनके पुत्र जलील का, मुजफपर शाह सेकेंड के नाम से शासक बने, और ये थोड़े बहुत बीच में फ कि 1526 से लेकर 1536, ये नोटेवल हैं, क्यों नोटेवल हैं, 1526 में ये शासक बने और 1537 तक इस शासक रहे, बहादुर शाह, तो बहादुर शाह जो हैं, इन्हों ने मालवा को जीता, और मालवा को जीतकर किस में मिला लिया, गुजरात में मिला लिया, ठीक है, मालवा को जीत कर गुजरात में मिला लिया, ठीक है, तो मालवा मैंने कहा है कि दिल्ली और गुजरात के बीच में एक बहुत महत्पून है, दिल्ली के शासक हमेशा सोचते थे कि वो मालवा पर अधिकार कर लें, ताकि गुजरात तक जाने बहादुर्शा जो है इन्होंने मालवा को जीता और किस में मिला लिया इन्होंने गुजरात में मिला लिया इसके बाद इन्होंने चितौड को चितौड के किले को लूटा तक है 1526 से 1537 जरा याद करो रिकॉल करो पानीपत का प्रिथम युद्ध कव हुआ है 1526 में कौन आ गया दिल्ली में बावर है ना तो बावर शासक बन गया लेकिन ये कब तक रहें 37 तक तो बावर तो चार साली सासन रहें फिर कौन आ जाएगा हुमाईयू ठीक है 34 35 में हुम जब ये गुजरात के शासक है उस समय में दिल्ली में कौन रहे पहले बावर और हुमाईयू तो ये किसके समकालीन हो गए बावर और हुमाईयू के एक लाइन में लिख दीजिए ठीक है कि ये बावर और हुमाईयू के समकालीन थे मुगल शासक ये मुगल शासक बावर औ हुमाईउं के समकालिन थे तो बावर से इनका जो है हुमाईउं के साथ भी संगर्ज चला तो एक बार हुमाईउं ने मालवा पर अटेक कर दिया कुछ समय के लिए गुजरात को भी जीतने में कामियाब रहा तो लेकिन जब तक बहादुर्शा रहे तो वो उस पर पूरान य लेकिन थोड़े समय के बाद ही ये दोनों को फिर से बहादुर्शाने सोतंत्र करा लिया तो तो लिख लीजी नीचे एक लाइन में कि इनका मुगल शासक हुमाईउं के साथ तंगर्ज हुआ अब क्या होता है जैसा मैंने बताया कि इनकी पिता के समय पूर्वजों के समय से ही किसके साथ इनके संबंद अच्छे नहीं थे पूर्टकाली के साथ में अब वह बही चलता रहता था फिर यह हुआ कि चलो संदी कर लेते हैं तो फूर्तकाली गवनर से निनुडक धीकन' निनुडि कुन था तो उन्होंने कहा कि ऐसे करते हैं लुट हम गुज्रात के साथ में संदी करना चाहते हैं जलवेले पे आ ज़ो वहां पर ही पार्टी होगी तो अबीज्यले पे चले गए संदीवंदी हो गई है थीक है महावल चल लाहा था शराप के जाम बताओ आप समुद्र के अंदर है हाथ में क्या है जाम है निया साफ निकल के आ रहा है अब शराब का नसा चड़ गया जादा, अब इदर नीनोड़ कुना पे भी नसा चड़ गया, इदर बाहदुरसा पे भी चड़ गया, बाहदुरसा ने का तुम विदेशी समझते क्या हो अपने आपको, याना हम तुमको कुछ नहीं समझते, तो नीनोड़ कुना ने का हम भी कि तुम को कुछ नहीं समझते करें कि इसे का हम तुम को पैर की जूती भी नहीं समझते और ने कहाम भी तुम कुछ नहीं समझते लिए को रागात इतनी बड़ गई कि सराव के नसे में दोनों out of control हो गए और उन्में गुथम गुत्त हो गई मल्युद में सारी दावत तो एक दुर्शा समुद्र में गिरे, नीनोडूर गुनाने का जलवेड़ा आगे वड़ा हो, ठीक है, जब तक ही रहेगा गुजरात में तब तक कुछ भी नहीं हो सकता, तो कुल मिलाकर इनकी बड़ा दुखत मिरती हुई अरब सागर में, और किस से गिरकर हुई, जलवेड़े से पीना चाहिए थी, और पीवी थी तो जादा नहीं पीना चाहिए थी, इतनी नहीं पीना चाहिए थी, कि आप सारे होसी खो वेठी, तो फाइनली एक कुश्चन आता है, कि गुजरात का कौन सा सा सकता, जिसकी अरब सागर में डूबने से मिरती हुई थी, तो इट वादुर्शा, ठीके, और किस के साथ संगर्स करते हुए थी, तो मैंने लिख दिया यहाँ पर, कि अरब सागर में पुर्तगीज पर पुर्तगीज गवर्नर से हाथ अपाई हुई और समुद्र में डूब कर इनकी मिरतियों हो गई, कब की घटना है, यह 1537 की घटना है